की नाम है तो किसा नकंपल अज क्रmost सरकार और मिना नहीं होटा काई ही हो oh अबसर हम नहीं बता सकते कैसे कम पढ़ जाता कैसे नहीं कोटा वाला कम दे रहा हो अब सरकार गह रहे हैं जिसको 35 किलो मिलता था उसमें आप दुगना हो जाएगा देखो सर जैसे दुगना हो जाएगा तो कोई बात नहीं हम तो भी भाई अच्छी होगी अब युक्तर प्रदेश सरकार योगी सरकार लगातार गरीबों को लिए कर रही है अरे ठीक है सरकार म और हना गुरु चड़ा एक खेत महीं हैं चड़ जाता है तो छब खेत में पाइदा करते हैं माच्झू कायके नाज पानी लाते हैं वह को खाद पानी लगाते हैं तो वह रोचड़ जाता है तो कैसे बता दिया जाए सर किereपके काड़ केंदा नाज पानी वह चानी बैश हैं और गरीब आदमी है नजमीन है नजग है और जहां नो लेटो ज्यादा नहीं जलती है तब जो हैं तो आनो कि शुपरसाद निगहां कि अब भी राशं मिल आता सरकार की दरफ तुपितना मिलता था फांच खुलो कोटे बाले बराबर देते हैं और सरकार कह रहेंगे मुलब जुगना देंगे दस कुलो हां तो कितना भुजर्बसद ठीठाक होगी अब दसकेलों से क्या होगी है अब मजदूरी बराबर का चलती रहे तो कौम चलता रहे सरकार काफी कुछ कर रही है कि आलग रहे हैं कि और किसी सरकार चाहे तो दुबारा आरे जो सब को चाहे तो हम क्यूं से करें के कहां से आई हो जह कि पुर्वत है ना अरकारने पहले सद्दाइक प्रकार कर मिलता था न कि मिलता है अब शरकार कहा है हम 10 किलो देंगे जिसको एक यूनिट पर पांच किलो मिलता था अब सरकार कहा है कि हम 10 किलो देंगे हैं तो अगर मिल रहा है दस किलों पांच की जगह तो कितना सही है नहीं सही है मुकेश कुमार कहां से आयो गुर्बागा संजीत यह बताओ रासन अब बढ़ गया है पताओ यह पांच किलों मिलेगा तो अच्छा है पहले पहले उसमें कम कर देते तो कौटे दर ने बताओ यह योगी सरकार जो रास्तान और विजली सब दे रही है जा अच्छा किया है पर यह जानवार चोड़ा दिया है तो कुछ होता नहीं फेद में सब चड़ जाता है यही जैनवार रात में खेते हैं लेकर बत्ती टार्च कैसे कहां तक खेतेंगे कमाई ने नहीं जा पाएंगे फिर खेती वेती में ऐसे करतेंगे इसकी सरकार चाहते हो अगले से अगले से आदो